नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel study India पर। आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई भी अच्छी चल रही होगी। तो आज आपके सामने हाजिर हूं एक नई भर्ती को लेकर, वो है उत्तर प्रदेश होमगार्ड भर्ती। जैसा कि आपको पता है अभी भर्ती अनाउंसमेंट हो चुकी है और कब आएगी सभी बातें करेंगे। और यूपी पुलिस होमगार्ड में एक बड़ा बदलाव किया गया है, तो उसकी भी चर्चा करेंगे, क्या बड़ा बदलाव किया गया है, कितनी पोस्टों पे भर्ती आएगी और क्या रखी गई है इसकी योग्यता, तो सभी बातें करेंगे। जो भी बच्चे पहली बार चैनल पे आए हैं वो पहले चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और हमारा टेलीग्राम चैनल है भविष्य एजुकेशन के नाम से, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, उसे ज्वाइन करना न भूलें। तो शुरुआत करते हैं अपनी वीडियो की। जैसा कि आपको मैंने कहा है यूपी पुलिस होमगार्ड में, तो आपको पता है यूपी पुलिस होमगार्ड की पिछली भर्ती कब हुई थी? वो हुई थी 2022 में। कब हुई थी? 2022 में। तो उस टाइम कितनी टोटल पोस्टें थी? लगभग कितनी थी? 15,000 पोस्टें थी। कितनी थी? 15,000 पोस्टों पर आपकी भर्ती थी। कितनी थी? 15,000 पोस्टों पर आपकी वैकेंसी निकाली गई थी। लेकिन अब की बार आपके लिए बढ़िया मौज कर दी है। जैसा कि आपको पता है कुछ दिन पहले यूपी पुलिस का एग्जाम हुआ था। जो होमगार्ड की भर्ती थी पिछली, वो 15,000 पोस्टों पर हुई थी 2022 में। लेकिन अभी कुछ टाइम पहले यूपी पुलिस का एग्जाम हुआ था, लेकिन वो किसी अराजक तत्वों के कारण वो कैंसिल हो गया, पूरा का पूरा पेपर लीक हो गया। काफी मेहनत करने के बाद सरकार ने, आपको पता इलेक्शन का टाइम था और काफी स्टूडेंट के प्रोटेस्ट के कारण भी ये कैंसिल करना पड़ा। तो उस भर्ती को कैंसिल करने के बाद अब जवानों की कमी आ चुकी है, यूपी पुलिस में जवानों की कमी आ चुकी है। इस कारण से ये जो भर्ती है आपकी 2024 की, वो लगभग कितने पोस्टों पर होने जा रही है? अड़तीस हजार छियासी पदों पर आपकी भर्ती होने जा रही है। अड़तीस हजार पदों पर भर्ती होगी। तो काफी अच्छी वैकेंसी है। जो बच्चे यूपी पुलिस का एग्जाम दिया था उनके लिए बढ़िया मौका है सेलेक्ट होने का, क्योंकि पहले ये भर्ती थी वो सिर्फ मेरिट बेस पर होती थी। अब की बार बड़ा बदलाव किया गया है, उसकी भी चर्चा करेंगे। लेकिन आपके लिए बेहतरीन मौका ये है कि ये जो भर्ती होने जा रही है वो लगभग अड़तीस हजार पोस्टों पर होने वाली है। अब अपने बात करते हैं सर, यूपी पुलिस में इतनी पोस्ट है तो सॉरी यूपी होमगार्ड में इतनी पोस्ट है तो इसकी योग्यता क्या है? इसकी योग्यता की अपने बात करते हैं तो इसमें जो बड़ा बदलाव है यही है। जैसा कि आपको पता है होमगार्ड में अगर आप भर्ती हो गए यूपी होमगार्ड में अगर आप भर्ती हो गए तो यूपी पुलिस की जो भर्ती आती है वो होमगार्ड में भर्ती होने के बाद 10 परसेंट सीधा आरक्षण दिया जाता है होमगार्ड को, क्या नौकरी करना चाहता है तो कोई बच्चा अगर होमगार्ड में भर्ती हो गया तो अगर वो यूपी पुलिस की भर्ती देखना चाहता है तो उसे 10 परसेंट आरक्षण मिलेगा। कितना? 10 परसेंट आरक्षण मिलेगा। ये है इसका जो क्राइटेरिया रखा गया है वो है। अब अपने बात करते हैं इसकी योग्यता की। योग्यता में बड़ा बदलाव हुआ है। क्या बदलाव हुआ है उसकी बात अपने करते हैं। होमगार्ड में बड़ा बदलाव किया गया है। तो योग्यता एलिजिबिलिटी की बात करें तो ये भर्ती जो है वो पहले ओनली टेंथ पास भर्ती होती थी। क्या होती थी? टेंथ पास भर्ती होती थी। लेकिन अब की बार जो टेंथ पास है वो किसके लिए रखा गया है? वो रखा गया है एक्स सर्विसमैन के लिए। किसके लिए? एक्स सर्विसमैन होते हैं, जो रिटायर्ड फौजी होते हैं, एक्स सर्विसमैन होते हैं, उनके लिए योग्यता रखी गई है टेंथ पास। क्या रखी गई है? टेंथ पास रखी गई है। और जो न्यू कैंडिडेट है उनके लिए क्या रखी गई है? उनके लिए रखी गई है ट्वेल्थ पास रखी गई है न्यू कैंडिडेट के लिए। मतलब जो नए बच्चे अभ्यर्थी, जो नए स्टूडेंट भर्ती होंगे यूपी होम गार्ड में, उनके लिए क्या योग्यता रखी गई है? ट्वेल्थ पास रखी गई है। अगर आपके पास ट्वेल्थ पास है तो आप यूपी होमगार्ड के लिए एलिजिबल हो। ठीक है, अब अपने बात करते हैं, कुछ एक्स सर्विसमैन भी कह रहे होंगे हमें भी, क्योंकि नौकरी जो करके आता है वो उसके बाद रिटायरमेंट ले लेता है, क्योंकि एक्स सर्विसमैन कई जो आर्मी में होते हैं या एयरफोर्स वगैरह में होते हैं वो चौदह साल के बाद अपना रिटायरमेंट ले लेते हैं, तो उसके बाद भी आगे योग नौकरी करना चाहते हैं तो उनके लिए भी एक एज क्राइटेरिया होता है, भी इतने साल बाद अगर रिटायरमेंट लेके आए हो तो आपकी एज इतनी है तो ही आप नौकरी कर सकते हो। तो इसमें जो एज क्राइटेरिया रखा गया है वो क्या रखा गया है? एज क्राइटेरिया आपका होना चाहिए 18 से 45 वर्ष इसमें रखा गया है, जो छूट के हिसाब से है। छूट इसमें दी गई है पांच साल की एस सी एस टी वगैरह को और ओबीसी को, ये इसी में इंक्लूड है पांच साल की। तो 18 से 45 वर्ष आपकी क्या होनी चाहिए? एज होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? एज होनी चाहिए। ठीक है, अब अपने करते हैं बात आगे इसमें। तो इसमें बड़ा बदलाव यह भी हुआ है, जो पहले वाली भर्ती थी, पिछली भर्ती थी, वो कैसी थी आपकी? उसमें थी टेंथ पास थी। ठीक है, टेंथ पास में जो आपके परसेंटेज वगैरह देखी थी, तो परसेंटेज जो मेरिट बेस भर्ती थी, इसमें परसेंटेज के हिसाब से मेरिट बनती थी। और फिर क्या होता था, फिजिकल होता था। क्या होता था, आपका फिजिकल रखा जाता था। पहले टेंथ के बेस पे जो परसेंटेज के हिसाब से ही भर्ती होती थी और फिर फिजिकल होता था। तो इसमें सबसे बड़ा बदलाव यही किया गया है, ये हटा दिया गया है। अब की बार क्या किया गया है सर, तो हमें बताओ, क्योंकि जो बच्चे यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे थे उनको बड़ा बेनिफिट है इस भर्ती के द्वारा। तो होमगार्ड भर्ती में क्या बदलाव हुआ है, उसमें क्या है, आपने योग्यता वगैरह देख ली होगी। तो योग्यता आपकी एक्स सर्विसमैन के लिए टेंथ टेंथ पास होनी चाहिए और ट्वेल्थ पास किसके लिए होनी चाहिए, नए कैंडिडेट के लिए आपके टेंथ पास होनी चाहिए। ठीक है, बड़ा बदलाव ये हुआ है। अब आपका पहले क्या होगा, एग्जाम होगा। मतलब होमगार्ड की भर्ती देखना चाहते हो तो पहले आपको एग्जाम क्लियर करना होगा, उसके बाद में क्या होगा, आपका डीवी होगा। क्या होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। क्या क्या होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। और उसके बाद आपका क्या होगा, फिजिकल होगा। क्या होगा, आपका फिजिकल होगा। और उसके बाद आपका क्या होगा, मेडिकल होगा। क्या होगा, मेडिकल होगा। तब जाके आप क्या लगे जाओगे, होम गार्ड लग जाओगे। क्या लग जाओगे, होम गार्ड लग जाओगे। तो ये प्रोसेस इसकी रहेगी। पहले आपको एग्जाम पास करना पड़ेगा, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और फिर फिजिकल होगा और फिर क्या होगा, मेडिकल होगा। तो ये सबसे बड़ा बदलाव किया गया है होमगार्ड की भर्ती में। अपने बात करेंगे फिजिकल में क्या होगा और एग्जाम में क्या आएगा। तो पहले अपने बात करते हैं फिजिकल की। ठीक है, तो फिजिकल में आपके क्या रखा गया है, आपके रखा गया ओबीसी, जनरल और जो ST candidate sorry SC candidate है उनके लिए। तो उनके लिए क्या रखी गई है, हाइट। पहले बात करते हैं हाइट की। इनकी हाइट होनी चाहिए आपकी एक सौ सतासठ। मेल कैंडिडेट की बात कर रहा हूं, मेल कैंडिडेट की क्या होनी चाहिए हाइट है, एक सौ सतासठ। जो यूपी होमगार्ड की भर्ती है वो मेल और फीमेल दोनों के लिए है, ऐसा नहीं सोचे भी ओनली मेल के लिए है, तो ये भर्ती मेल और फीमेल दोनों के लिए ही है। तो इसमें जो मेल कैंडिडेट है उनकी हाइट होनी चाहिए एक सौ सतासठ पॉइंट सात और जो फीमेल कैंडिडेट है उनकी रखी गई है हाइट एक सौ बावन पॉइंट दो सेंटीमीटर रखी गई है फीमेल कैंडिडेट के लिए। ठीक है, और इसमें चेस्ट किसकी, मेल की चेस्ट कितनी होनी चाहिए, तो आपकी होनी चाहिए चेस्ट अठहत्तर पॉइंट आठ। कितनी? अठहत्तर पॉइंट आठ आपकी बिना फुलाई और पांच सेंटीमीटर का क्या होना चाहिए, फुलाव होना चाहिए। ये रखी गई है योग्यता किसके लिए? ओबीसी जनरल और एससी कैंडिडेट के लिए। अब आगे बात करते हैं अपने एसटी कैंडिडेट की। एसटी कैंडिडेट के लिए इन्होंने अलग रखा है, तो इनकी हाइट रखी गई है, वो रखी गई है 160 सेंटीमीटर। कितनी हाइट रखी गई है? 160 सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट की, और फीमेल कैंडिडेट की रखी गई है 147। कितनी? 147 सेंटीमीटर किसके लिए रखी गई है? फीमेल कैंडिडेट के लिए रखी गई है हाइट। किसमें? होमगार्ड में एससी कैटेगरी के जो स्टूडेंट है उनके लिए हाइट 160 सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट और फीमेल कैंडिडेट के लिए 147 इसकी क्या रखी गई है, हाइट रखी गई है। ठीक है, और आपके जो चेस्ट है वो छिहत्तर पॉइंट पांच रखी गई है और पांच सेंटीमीटर का क्या होना चाहिए, फुलाव होना चाहिए। ये है किसके लिए? जनरल कैटेगरी, ओ सॉरी एसटी कैटेगरी के लिए ये फिजिकल है। फिजिकल में और बात करें तो आपको फिजिकल में क्या करना होगा, जो 4.8 किलोमीटर की क्या करनी है, रनिंग करनी है। कितनी मिनट में? 25 मिनट में आपकी क्लियर होनी चाहिए। किन कैंडिडेट के लिए? मेल कैंडिडेट के लिए। किसके लिए? मेल कैंडिडेट के लिए। ऊपर लिख देता हूं, अभी तक आपको समझ नहीं आया होगा, इतनी बातें तो समझ आ गई होगी। ठीक है, तो आगे अपने बात करते हैं, जो आपकी रनिंग है वो कितनी है। आपकी जो रनिंग है वो है 4.8 किलोमीटर रनिंग है वो मेल कैंडिडेट के लिए है, और टाइम कितना है इसमें 25 मिनट आपको दिए जाएंगे। कितने? कि 4.8 किलोमीटर रनिंग करने में या दौड़ करने में। ठीक है, मेल कैंडिडेट के लिए। फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो फीमेल कैंडिडेट को 2.4 किलोमीटर रनिंग करनी होगी। कितने समय में? तो वो करनी होगी लगभग समय दिया जाएगा आपको 14 मिनट का समय दिया जाएगा। कितना? 14 मिनट का समय दिया जाएगा। ये रखी गई है आपके लिए दौड़। तो मैंने फिजिकल की सब बातें बता दी है। फिजिकल में अगर आपका इतना हाइट है, इतनी चेस्ट है, तो आपके लिए बेनिफिट की बात है। जो बच्चे यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे थे उनके लिए सबसे बड़ा मौका है। अब अपने बात करते हैं एग्जाम की। तो एग्जाम में आपके क्या रखा गया है? एग्जाम में रखा गया है आपके जीके जीएस।
दूसरा सब्जेक्ट रखा गया है मैथ और रीजनिंग, और एक नया सब्जेक्ट आपके रखा गया है हिंदी। क्या रखा गया है? हिंदी रखा गया है। क्या रखा गया है? हिंदी रखा गया है। ये है आपका एग्जाम का पैटर्न। आपकी भर्ती कितने पदों पर होने जा रही है? अड़तीस हजार पदों पर होने जा रही है। पहले ये भर्ती होती थी मेरिट बेस पर भर्ती होती थी, फिजिकल होता था, और लेकिन अब ये बड़ा बदलाव कर दिया गया है। इस भर्ती में सबसे पहले क्या होगा? एग्जाम होगा, और एग्जाम में आपके लिए ये रखा गया है। तो जो भी बच्चे एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं वो भविष्य एजुकेशन का जो टेलीग्राम चैनल है, किसका? भविष्य एजुकेशन का जो टेलीग्राम चैनल है, उस पे एडमिन और ओनर को मैसेज कर देना, आपके लिए सारा का सारा मटेरियल टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। तो जो भी बच्चे होमगार्ड की तैयारी करना चाह रहे हैं यूपी में, उनके लिए सारा का सारा मटेरियल विद जो पीडीएफ है वो फ्री का फ्री आपको टेलीग्राम के चैनल के माध्यम से दे दिया जाएगा। तो आप जो भी बच्चे तैयारी करना चाह रहे हैं UP police sorry UP home guard की, तो वो बच्चे इस पे एडमिन या ओनर को मैसेज कर सकते हैं। ठीक है, इसमें क्या है, जीके जीएस मैथ रीजनिंग और साइंस का भी हमने एक सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो आप ज्यादा से ज्यादा जो बच्चे तैयारी करना चाह रहे हैं वो ही मैसेज, केवल बच्चे मैसेज करें। ठीक है, तो ये थी यूपी पुलिस होमगार्ड की भर्ती के बारे में जानकारी। जो भी बच्चे पहली बार चैनल पे आए हैं वो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपकी भर्ती है अड़तीस हजार पदों पर भर्ती है। जो बच्चे यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे थे उनके लिए बड़ा बेनिफिट है, और जो बच्चे तैयारी करना चाह रहे हैं उनके लिए विद मटेरियल बिल्कुल फ्री आपके लिए टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। इस पे आप मैसेज कर देना। टेलीग्राम का लिंक मैं जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। ठीक है, तो ये थी यूपी होमगार्ड के बारे में जानकारी। तो आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा। तो ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक कीजिए और जो बच्चे तैयारी करना चाह रहे हैं उन तक वीडियो शेयर कर दीजिए आपके फ्रेंड सर्किल में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यूपी होमगार्ड से संबंधित आपको जो भी न्यूज होगी इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कराऊंगा, इसलिए बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।